नमस्कार दोस्तों आज हम भुजांग आसन करने जाएं यह आपकी यह आपकी अब इसी को एलिवेट करता है रीड के हटी को फ्लेक्सिबल बनाता है ब्लड सर्कुलेशन की करता है और लीवर्स के प्रॉब्लम्स को क्योर करते हैं आई यह भूं करते हैं सबसे पहले उड़ा लेट जाएं और फिर सांस छोड़ते छोड़ते धीरे धीरे ओपर लेएं अच्छे रिजल्ट के लिए यह आपको तीन से पांच पर तक करना हूंगा तीन जब पांस पांस बार अब हम सबी दूसरा असन पस्ची मोताशन करने जाए रहे यह आप के लिट के हट्टी के फ्लेक्सिबल बनाता है अब इसीटी रेडियूस करता है और सकेंडीजिस को टीक करता है और गयंस केली ट्रावलंस को टीक करता है आई अब हम करते हैं सबसे पहले अपना पर फैला ले और फिर उसके बाद एकदम सीधा रखिए अब दोनों हाथों से अपने दोनों पर की उगलिया पकरे अच्छे जल्स के लिए आपको दसे बारा बार करना हो दोस्तों आज के लिए इतना ही अब हम लोग कर मिलेंगे अगले विनियों के साथ धन्यवाद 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 दूर करता है और केंस्टी पेशन को भी दूर करता है अगर आपको हाइपर अपना पहला आसन करें सबसे पहले आप सी धिलेट जाएगे और अपने दुनों पेरों को अपने चाती में सटाएगे और फिर सास छोड़ते छोड़ते अपने नाप को दुनों के बीट में सट लखिए आपको उच्छे जल के लिए आसन आपको दूनों साई तीन बार रोल करना होगा अर्थ का हमारा दूसरा आसन है अर्जमत्य सेंद्राशन यह आपके गाल ब्रेडर और पोस्टेल के लाइंड को स्वस्त बनाता है पाचन की आपको स्वस्त बनाता है और बैक मसाज को स्ट्रेचिब्लीटी देता है अगर आपको पेप्टिक युखलर हर्णिया या है तो यह असन आपको एक्सपर्ट के गाइडेंस नहीं करना हो अगर आपको स्लेप डेस किया तो यह असन आपके लिए बहुत ही वाइद राइड राइड लेड को लिफ्ट थाई के साइड में रखें उसके बाद अपने लिफ्ट हैंड को हैंड को राइड लेड के राइड साइड से अपनी टो को फख रहें फिर उसके बाद सास चोड़ते चोड़ते पीछे मोड़े और यह और यह आसन आपको दोनों साइड स से रिपीट करना होगा अच्छे रिजर्फ के लिए यह हसान आप दोसरे सेट्सिन करना है आप दोस्तो अभमाप खागा अगे बिल्यांस वागा अभमाप खागा अगे बिल्यांस वागा अब हो इसको कार दे मत करें जोड़ी नहीं रहतां कि अप्रेटी तब माथा अगे जोड़ी माव में कैसा इसे बिल्यांस